This is the complete syllabus of GK and GS ये मैंने आपको CHSL के लिए जो 2018 में पेपर होने वाला है मार्च में उसका मैं syllabus आपको बता रहा हूँ कि क्या चीज़ें आपको GK GS में पढ़नी है और किस तरह से पढ़नी है GK GS सबसे बड़ी important चीज़ें तो GK GS में देखो क्या जो syllabus दिया हुआ है ये जो syllabus है मैंने अपने से नहीं उठाया ये जो syllabus है मैंने SSC CHSL के website से लिया है ताकि आपको मैं proper guidance दे सकूँ तो देखो सबसे पहले आपको चार चीज़े GK GS में आपको GK GS में 5 point को ध्यान रखना होता है फर्स्ट चीज़ होता है history हिस्ट्री में भी आपको static GK साथ ही modern history पढ़नी होती है दूसरा होता है आपको जगरफी जगरफी में आपको कैसे related issue कैसे map और देखने आना चाहिए कौन से terminology यूज़ करना है वो चीज़ आपको इसमें जानना पड़ेगा उसके बाद आती है जगरफी के बाद आपको पढ़ना है पॉलीटी पॉलीटी से बहुत ही कम question आते हैं तीन से चार question लेकिन इनका दाइरा SSE में कम है यह मैं अल्रेडी complete कराऊंगा तो इसमें से आपको 100% question बन जाएगा ठीक है फोर्त आता है आपको ठीक है फोर्त आता है कुछ भी आप ले लो current affairs, current issue जो आप current issue के लिए current affairs के लिए आप डेली regular news paper पढ़ सकते हैं और five चीज़ जो होती है ठीक है अब उसके बाद आपको चाहती है GS, GS में आता है physics, chemistry and biology physics, chemistry and biology मैं already फिर आपको मैं पढ़ाऊंगा जैसे मैं आपको महत करा रहा हूँ ये भी चीज़ portion मैं कराऊंगा क्योंकि यहाँ से 6-7 question आते हैं और वो 100% बनते हैं ठीक है तो आपको जो चीज़ दायरा है वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे कुछ questions art and culture के होते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि देखो लिखा हुआ है न यहाँ पर environment around him and application society लव सोशल इसू हमें पढ़ने हैं ठीक है कौन-कौन से देखो यहाँ पर लिखा हूँ उसके बाद उसके बाद लिखा हूँ यहाँ पर current events current में जो events चलते हैं वो क्या-क्या चीज होते हैं ठीक है expectation education देखो अब उसके बाद क्या-क्या चीज इंक्लूड होगी देखो history इंक्लूड होगी culture इंक्लूड होगा जग्रफी इंक्लूड होगा economics science इंक्लूड होगा general policy इंक्लूड होगी और research मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं क्या-क्या चीज complete कराऊँगा जैसे देखो general knowledge में आपको general science complete कराऊँगा physics chemistry और biology complete कराऊँगा दूसरी चीज economy economics में complete कराऊँगा क्योंकि economics से बहुत ही कम दायरा है sse का और वहां से भी 100% question बन जाते हैं थर्ड मैं कराऊँगा polity पॉलीटी से भी question 100% बनते है sse में ठीक है और फोर्थ है हमारा static history, static history मतलब क्या है यह fixed है इसमें आप कोई change नहीं कर सकते तो static history यह सब आप खुद से पढ़ सकते हो अब मैं आपको बताऊँगी कौन से books से आपको पढ़ना है तो देखो एक books market में आती है gkgs की आपको lucent की book आती है ठीक है और जो मैं part है general science का physics, chemistry, biology और फिर से आपको मैं बता दूँ polity और economics यह मैं already complete कराऊँगा जहां से आपको 10-15 question total मिला कि यहां से होते हैं जिसमें आपको 100% marks मिलेंगे तो यह चीज मैं आपको कराऊँगा आपको tension लेने की ज़रुवत नहीं है CHSL exam से पहले मैं यह चीज़ें आपको करा दूँगा ताकि आपको कोई confusion ना हो तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को like करें साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पहली बार है तो चैनल को subscribe कर लें क्योंकि यहां पर मैं आपको देता हूँ daily rakes यादो के class notes का वीडियो solution ताकि आप better understanding कर पाओ thank you bye bye मिलते हैं हम अब मैं आपको next video में बताओंगा कि आप कैसे 3 month के अंदर आप कैसे exams को crack कर पाएंगे और आपको कोई रोक नहीं पाएगा करने से लेकिन वो चीज़ें जो मैं बताओंगा न वो चीज़ें बहुत ही important है कैसे आपको manage करना है कैसे आपको necessarily चीज़ें है व वो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप 3 month के अंदर complete कर पाओंगे सिले बस thank you bye bye मिलते हैं next part में thank you